दोस्तों, चमगादड़ इंसान से इतनी दूर रहता है, फिर उसके जरिए इंसान में वायरस कैसे पहुंच जाता है? जब वायरस चमगादड़ में पहुंचता है तो वो इसे बीमार क्यों नहीं बनाता? वैज्ञानिकों ने इसके कुछ जवाब दिए हैं। द कन्वर्सेशन की रिपोर्ट के मुताबिक चमगादड़ के जरिए इबोला, निपाह और रैबीज के वायरस फैलने के मामले भी सामने आ चुके हैं। तो ये चमगादड़ को बीमार क्यों नहीं करते हैं? आज की वीडियो में हम इन्हीं सारे सवालों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। रिपोर्ट कहती है कि चमगादड़ों को उड़ने के लिए अधिक एनर्जी की ज़रूरत होती है। इसके लिए वो अधिक मीठी और प्रोटीन वाली चीज़ें खाते हैं। अपनी भूख मिटाने के लिए चमगादड़ फल, फूलों का रस, कीड़े मकोड़े खाते हैं और खून भी पीते हैं। यह फलों को भी खाते हैं। इस तरह चमगादड़ के शरीर में मौजूद वायरस लार के जरिए फल तक पहुंच जाता है, जिसे इंसान खाते हैं। यूं चमगादड़ से इंसान तक संक्रमण पहुंचता है। चमगादड़ एक ग्रुप में रहते हैं। एक बार इनमें से किसी एक के पास भी वायरस आया तो दूसरे चमगादड़ों में बहुत तेजी से फैलता है। इसलिए संक्रमण आसपास की किसी ऐसी चीज़ों में भी फैलता है जिनका इस्तेमाल इस इंसान करते हैं। इसे निपाह वायरस के उदाहरण के तौर पर भी समझा जा सकता है, जिसमें संक्रमण के चलते फैलने के कारण फलों को ना खाने की सलाह दी गई थी। दोस्तों, जब अलग-अलग तरह के वायरस चमगादड़ को संक्रमित करते हैं, फिर भी वो बीमार क्यों नहीं होते हैं? इस पर वैज्ञानिकों का कहना है कि चमगादड़ का इम्यूनिटी सिस्टम यानी कि इम्यून सिस्टम इतना मजबूत होता है कि उस पर वायरस अपना असर ही नहीं छोड़ पाता। बस यही वजह है कि चमगादड़ के जरिए इंसान तो बीमार हो जाता है, लेकिन चमगादड़ नहीं होते। वैज्ञानिकों का कहना है कि इनके शरीर का इम्यून सिस्टम वायरस द्वारा पैदा करने वाली बीमारियों से लड़ने के लिए उपयुक्त होता है। दुनिया भर में चमगादड़ों की करीब 1200 से अधिक प्रजातियां हैं, इसलिए इनकी किसी न किसी प्रजाति के जरिए संक्रमण के फैलने का खतरा बना ही रहता है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।